हेलो बच्चा party, welcome back to the yet another session. और आज की क्लास में हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है process costing. Yes guys, one of the very very important chapters में से एक ये बन के निकलता है हमारे कोर्स के अंदर, जिसका नाम है प्रोसेस COSTING. यस बच्चों, यस, आपने सही सुना। वाह भैया, one of the favourite chapter में से एक है बेटा। हाईली वेटेज वाला चैप्टर एग्जाम के अंदर इसका क्वेश्चन आपको देखने को मिल ही जाता है। और बच्चों को जनरली इस टाइप ये वाला जो चैप्टर है वो ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इसके अंदर अकाउंट्स आ जाते हैं। कॉस्ट अकाउंटिंग का जो अकाउंटिंग वाला टर्म है वो इस चैप्टर में बहुत अच्छे से सेटिस्फाई होता है। इंटीग्रल नॉन इंटीग्रल अकाउंट से तुम लोगों को नफरत हो जाती होगी डेफिनेटली जनरल एंट्री के कारण, बट वो भी ईजी है यार, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो हेडिंग डालेंगे सारे बच्चे फटाफट से, process costing, process costing, process costing. Yes, तो क्या होता है ये प्रोसेस COSTING? तो समझना, मेरे को कोई एक प्रोडक्ट बना के निकालना है, जेट से कैलकुलेटर, सॉरी लेट से कैलकुलेटर। तो कैलकुलेटर अगर मुझे प्रोसेस से बना के बाहर निकालना है तो समझना भाई ये एक प्रोसेस का काम नहीं है। लेट से प्रोसेस नंबर वन के अंदर हमारी ये बॉडी बन के निकलती है बाहर, ये देखो ये सामने की बॉडी, ये पीछे की बॉडी, बॉडी बन के बाहर निकलती है। ये बॉडी आती है प्रोसेस नंबर टू में। प्रोसेस नंबर टू में इसमें लग जाता है मदरबोर्ड और डिस्प्ले। यस, मदरबोर्ड और डिस्प्ले लग जाता है प्रोसेस नंबर टू के अंदर, और फिर ये सामान उठ के जाता है प्रोसेस नंबर थ्री में। प्रोसेस नंबर थ्री में इसमें लग जाते हैं कीज, और कीज को लगाने के बाद हम लोग पीछे से इस पे लगा देते हैं स्क्रू। तो ये पूरा कैलकुलेटर बन के निकला बाहर तीन अलग अलग प्रोसेस के अंदर। तो इसको हम बोलते हैं प्रोसेस COSTING, जहां पर जब आप एक चीज बना के बाहर निकाल रहे हो, एक प्रोडक्ट बना के बाहर निकाल रहे हो और वो प्रोडक्ट एक से ज्यादा प्रोसेस के थ्रू बन रहा है, तो उसको हम प्रोसेस COSTING के अंदर पे काउंट करते हैं। ठीक है, तो यहां पर समझना प्रोसेस COSTING का मतलब क्या होता है। Process costing is used when the product is manufactured through more than one production process. ठीक है, ये, ये हो गया तुम्हारा प्रोसेस COSTING का मतलब। समझना, यहां पर जो प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग होगी वो होगी होमोजीनियस, होमोजीनियस प्रोडक्ट हम बना रहे होंगे। ठीक है, सारा जो प्रोडक्शन का प्रोसेस होगा इस standardized, ठीक है, the output of one process becomes the input for other. एक प्रोसेस का आउटपुट दूसरे प्रोसेस का इनपुट बन जाएगा। And, uh, this is a continuous process, this is a continuous process. The last process gives us final product. तो जो लास्ट प्रोसेस होगी हमको फाइनल प्रोडक्ट निकाल के देगी। तो प्रोसेस कॉस्टिंग, अ, थ्योरेटिकली कुछ इस प्रकार से होता है, मैं तुम लोगों को बता दिया हूँ। एक से ज्यादा प्रोसेस के थ्रू हम लोग प्रोडक्शन का काम कर रहे होंगे, जहां पर प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग होमोजीनियस प्रकार से हो रही है, प्रोडक्ट जो है वो स्टैंडर्डाइज किया गया है, मतलब सबका एक जैसा वेशभूषा रहेगा, सेम दिखेगा, सेम वेट होगा, सेम हाइट होगा, एवरीथिंग इज सेम, बस कैलकुलेटर का कलर अलग, अलग हो सकता है, ठीक है। आउटपुट ऑफ एक प्रोसेस बन जाएगा इनपुट ऑफ अनदर प्रोसेस, मतलब प्रोसेस वन से जो आप आउटपुट निकालोगे वो प्रोसेस टू में इनपुट की तरह जाएगा, प्रोसेस टू का आउटपुट प्रोसेस थ्री में इनपुट की तरह जाएगा, ठीक है। अब ये कंटिन्यूअस प्रोसेस रहने वाली है, जहां पर ये इससे निकलेगा, इस पे जाएगा, टिडिंग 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 डिंग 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 डिंग, ठीक है। और फाइनली जो लास्ट प्रोसेस होगी उससे जो आउटपुट बाहर निकलेगा वही हमारा फाइनल प्रोडक्ट कहलाएगा। बोलो जी हाँ, हाँ जी भैया हाँ। तो इसको एक बार नोट कर लो तुम लोग फटाफट से, ठीक है। इसके बाद मैं तुम लोगों को बेसिक स्ट्रक्चर बताता हूँ प्रोसेस कॉस्टिंग के अंदर क्या करना होता है हम लोगों को। प्रोसेस कॉस्टिंग के अंदर बच्चों हम लोगों को करना होता है प्रिपरेशन ऑफ प्रोसेस अकाउंट्स। तो जो अलग-अलग भिन्न भिन्न प्रकार के प्रोसेस आपको देखने को मिलते हैं उन अकाउंट्स का फॉर्मेशन किया जाता है बच्चों प्रोसेस कॉस्टिंग के अंदर। तो उसका मैं तुम लोगों को फॉर्मेट बताता हूँ, फॉर्मेट क्या होता है, फॉर्मेट। तो सबसे पहले बताता हूँ, सबसे पहला प्रोसेस क्या होगा, प्रोसेस ए या प्रोसेस वन अकाउंट, ठीक है, ए या वन कुछ भी हो सकता है क्वेश्चन में। ओके, कैसा दिखता है बेसिक ही फॉर्मेट है, बहुत ज़्यादा कुछ वो नहीं है, यूनिट्स और अमाउंट दिखाते हैं हम लोग। ये देखो अमाउंट कॉलम हो गया, ये यूनिट्स का कॉलम हो गया, particulars, units, amount, particulars, units and amount. आ रही के बात समझ में बच्चों? ये हुआ तुम्हारा प्रोसेस वन या फिर प्रोसेस ए अकाउंट का फॉर्मेट, जहां पर आप पर्टिकुलर शो करोगे, इसके साथ के साथ आप यूनिट्स और अमाउंट भी शो करोगे। तो यूनिट्स आपने कितना इनपुट में डाला, तो देखो जैसे सबसे पहले यहां पर आएगा टू मटेरियल, जो भी हमारा डायरेक्ट मटेरियल आएगा उसकी कुछ यूनिट्स होंगी और कुछ अमाउंट्स होंगे। यस, बोलो हाँ या नहीं? यस, तो कुछ यहाँ पर यूनिट्स आपको देखने को मिलेगी और कुछ अमाउंट देखने को मिलेंगे। लेट्स से मैंने 100 किलो डाला, 200 किलो डाला, 500 किलो डाला या 500 यूनिट्स डाले, 400 यूनिट डाले, जो भी है, तो वो डायरेक्ट मटेरियल के थ्रू हमारा यूनिट्स इंट्रोड्यूस होगा। फिर हम इस पे करेंगे लेबर का खर्चा, फिर हम इसमें करेंगे लेबर का खर्चा। लेबर की कोई यूनिट्स नहीं होती, लेबर कोई यूनिट्स थोड़ी होता है यार, नहीं होता, वो तो सीधा अपना अमाउंट बताएगा लेबर्स, ठीक है। और फिर तुम्हारा कोई अदर खर्चे हो गए जैसे फैक्ट्री के ओवरहेड्स, इसका भी यूनिट्स नहीं होता, इसका भी डायरेक्टली अमाउंट होता है। ये करने के बाद मेजरली तुम्हारे प्रोडक्शन के ऊपर एक खर्चा होता है, हाँ एक डायरेक्ट एक्सपेंसेस भी होता है, होगा क्वेश्चन में तो हम ले लेंगे उसको कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर। तो जो भी तुम्हारा डायरेक्ट मटेरियल, लेबर या फैक्ट्री ओवरहेड्स होगा, मिला के तुम्हारा प्रोडक्शन का प्रक्रिया पूरा होगा, और जो तुम्हारा प्रोसेस वन का आउटपुट होगा वो चले जाएगा प्रोसेस टू अकाउंट में। तो यहाँ लिखोगे आप by process two account, two या फिर प्रोसेस बी अकाउंट जो भी होगा, ठीक है, वो आप लिखोगे कितने यूनिट्स आप ट्रांसफर कर रहे हो और किस अमाउंट से ट्रांसफर कर रहे हो उन यूनिट्स को, ये भी आप लिख लोगे। फिर आएगा तुम्हारा प्रोसेस टू अकाउंट इसी प्रक्रिया में, इसी प्रक्रिया में एडिशन होते हुए प्रोसेस टू अकाउंट बना दिया जाएगा, ठीक है। Particulars, units, amount, particulars, units and amount. Are we clear with this? Yes. तो अब देखो प्रोसेस टू अकाउंट में सबसे पहली चीज आएगी बेटा प्रोसेस वन से बना हुआ मसाला। तो प्रोसेस वन अकाउंट में जो भी मसाला बना था विद यूनिट्स वो आ जाएगा प्रोसेस टू अकाउंट में। अब प्रोसेस टू अकाउंट में क्या लगेगा? डिस्प्ले लगेगा, मदरबोर्ड लगेगा, तो और मटेरियल इंट्रोड्यूस हुआ तो यहाँ लिखो डायरेक्ट मटेरियल। पर अब यहाँ पर हो सकता है आपको यूनिट्स कभी कभी दिया रहे, कभी कभी ना दिया रहे। दिया रहेगा तो लिख देना, नहीं दिया रहेगा तो मत लिखना, बात खत्म। तो ये आपने डाला डिस्प्ले और मदरबोर्ड वगैरह, ठीक है। फिर आपको लिखा है डायरेक्ट लेबर। देखो क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिपेंड करेगा कि आपको डायरेक्ट मटेरियल का यूनिट दिया रहेगा कि नहीं दिया रहेगा, वो सब डिस्कशंस आगे है, अभी से कंफ्यूज मत करना। अभी हम एक नॉर्मल बेसिक चीज समझ रहे हैं कि एक प्रोसेस से दूसरे प्रोसेस जाता है, दूसरे प्रोसेस में और मटेरियल और लेबर ऑल ओवर इट्स लगता है, फिर प्रोसेस थ्री में चले जाएगा, फिर वहां पर भी और मटेरियल और लेबर लगेगा, फिर वो फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। ये अभी मैं यही समझाना चाह रहा हूँ, बेसिक फंडा समझाना चाह रहा हूँ प्रोसेस अकाउंट का, ठीक है। डायरेक्ट लेबर के बाद तुम्हारे फिर से फैक्ट्री के ओवरहेड्स होंगे, इसके ऊपर भी कुछ कुछ, और फिर ये तुम्हारा बन के चला जाएगा प्रोसेस थ्री अकाउंट में।
ठीक है। और फिर प्रोसेस थ्री अकाउंट में विथ यूनिट जाएगा, विथ अमाउंट जाएगा। फिर जो भी बच्चों तुम्हारा प्रोसेस थ्री का अकाउंट बनेगा, प्रोसेस थ्री अकाउंट में भी फिर डायरेक्ट मटेरियल होगा, डायरेक्ट लेबर होगा, फिर ओवरहेड्स होगा, फिर फाइनली वो क्रेडिट साइड में लिखेगा बाय फिनिश स्टॉक अकाउंट या फिनिश गुड्स अकाउंट, और वो तुम्हारा फिनिश गुड्स में चले जाएगा। तो ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, सारे प्रोसेस अकाउंट्स की, प्रोसेस वन से प्रोसेस टू, प्रोसेस टू से प्रोसेस थ्री, जितने भी प्रोसेस हो, जरूरी नहीं है तीन होंगे, दो भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, पर जनरली एग्जाम में तीन प्रोसेस का क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये कुछ इस प्रकार से होगा। अब मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप लोग इससे लिख लें फटाफट से, नोट करेंगे बच्चों आप, नोट करेंगे बच्चों आप, ठीक है। हाँ भैया फॉर्मेट तो समझ में आ गया, पर कॉन्फिडेंस बिल्ड तभी होगा जब क्वेश्चन सॉल्व होगा, बिना क्वेश्चन के कॉन्फिडेंस नहीं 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 मजा नहीं आता। From the following data prepare करो process account indicating the cost of each process and the total cost. Total unit that passes through each process were 240 for the period. Material देके रखा है प्रोसेस वन, प्रोसेस टू, प्रोसेस थ्री का, लेबर देके रखा है तीनों प्रोसेसेस का, अदर अदर एक्सपेंसेस देके रखे हैं तीनों प्रोसेस के। बोल रहा है indirect expenses amount to 85,000 may be apportioned on the basis of wages, there was no opening and closing stock. तो ये एकदम बेसिक सा क्वेश्चन है यहाँ पर, जहां पर आपको ये चीज बता दी है कि आपके कुछ इनडायरेक्ट खर्चे हैं और आपको इसको अपोर्शन कर देना है, वही अपोर्शन मतलब बांट देना है on the basis of wages. तो आपका जो लेबर है, लेबर के बेसिस में हम इसको क्या कर देंगे, बांट देंगे। तो चलो जी बनाते हैं process one account, solution number one. सबसे पहले ये समझना प्रोसेस गलत हो गया, प्रोसेस नाम क्या है वन, प्रोसेस टू, प्रोसेस थ्री, ठीक है। इसमें हम लोगों का जो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है वो हमको किसके बेसिस बांटना है, लेबर के बेसिस। तो लेबर का टोटल निकाल लो बेटा, दो लाख अस्सी हज़ार प्लस साठ हज़ार, तो लेबर का टोटल है मेरा तीन लाख चालीस हज़ार, ठीक है। तो एट्टी फाइव थाउजेंड इंटू तीन लाख चालीस, एट्टी फाइव थाउजेंड, तीन लाख चालीस हज़ार टोटल है, बस उस रेशियो में बांट रहे हैं ना, तीन लाख चालीस हज़ार टोटल है। अब देखो क्या है ये, अस्सी हज़ार, दो लाख साठ हज़ार, अस्सी हज़ार, दो लाख साठ हज़ार, चलो is equal to is equal to is equal to निकालते हैं हम इसको। तो एट्टी फाइव थाउजेंड को मैं डिवाइड कर ले रहा हूँ तीन लाख चालीस हज़ार से, तो यार है पॉइंट टू फाइव इंटू अस्सी हज़ार, तो ये हो गया बीस हज़ार, दो लाख, तो ये हो गया पचास हज़ार, साठ हज़ार, तो ये हो गया पंद्रह हज़ार। Are we clear with this? Yes. तो ये हमने बांट दिया है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को, जो भी हमारा प्रोसेस वन, प्रोसेस टू या प्रोसेस थ्री अकाउंट में जो भी उनका शेयर बन रहा है एज पर वेजेस। अब बनाते हैं process one account. Particulars, particulars, units, amount, particulars, units, amount. Okay, चलो सबसे पहले टू, कितना मटेरियल इंट्रोड्यूस हुआ, 240 यूनिट इंट्रोड्यूस हुए और ये 240 यूनिट का यहाँ पर अमाउंट दिया हुआ है डेढ़ lakh, material introduce in process one डेढ़ लाख दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू डायरेक्ट मटेरियल 240 यूनिट्स वर्थ रुपीस डेढ़ lakh, to direct labour, to other expenses indirect expenses, to other expenses, units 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 blank. कितना है प्रोसेस वन का लेबर अस्सी हज़ार है और अदर एक्सपेंस छब्बीस हज़ार, eighty thousand, twenty six thousand other expense. और ये देखो प्रोसेस वन का शेयर जो है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में वो है बीस हज़ार का, इसको लिख दो ट्वेंटी थाउजेंड। हो गई सारी बातें, yes, by process two account. दो सौ चालीस यूनिट जाएगा और अमाउंट कितना होगा, डेढ़ लाख प्लस अस्सी हज़ार प्लस छब्बीस हज़ार प्लस बीस हज़ार, तो ये हो गया total two lakh seventy six thousand. Process two account, particular, units, amount, units, अमाउंट। तो सबसे पहले प्रोसेस वन से जो रायता हमने फैलाया है और प्रोसेस टू में उसको भेज दिया है आधा पौना काम करके, उसको हम ले लेते हैं इनसाइड आउट। तो टू प्रोसेस वन अकाउंट 240 यूनिट हमने भेजी है, two lakh seventy six thousand जिसकी कॉस्ट है। टू, अब यहाँ पर direct material, direct labour, direct other expense, direct material, direct labour, other expenses और इनडायरेक्ट एक्सपेंस। तो ये चारों चीज़ें हमने देनी है। तो ये रहा पचास हज़ार, दो लाख सेवेंटी टू थाउजेंड। यहाँ पर यूनिट्स नहीं है ना, यहाँ पर यूनिट्स नहीं, ये वाला डायरेक्ट मटेरियल के यूनिट्स की इन्फॉर्मेशन नहीं, तो इसको ब्लैंक छोड़ दो, ठीक है। और इसका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का शेयर कितना है, पचास हज़ार का है। बाय प्रोसेस थ्री अकाउंट दो सौ चालीस यूनिट ही जाएगा और इन टोटलिटी हो जाएगा two lakh seventy six thousand plus पचास हज़ार प्लस दो lakh plus seventy two thousand plus fifty thousand, तो ये हो गया six lakh forty eight thousand. ठीक है बच्चों, डन डन डन। तो ये प्रोसेस टू अकाउंट हो गया तुम्हारा। प्रोसेस थ्री अकाउंट बनाना है पर जगह नहीं है तो नेक्स्ट पेज में बनाते हैं। Process three account, particulars, units, amount. ठीक है, तो सबसे पहले लिखो टू प्रोसेस टू अकाउंट, दो सौ चालीस टोटल है six lakh forty eight thousand अभी तक की टोटल कॉस्ट जो इन दो सौ चालीस यूनिट्स के ऊपर लग चुकी है। अब इसमें भी लगेगा direct material, direct labour, other expenses, indirect expenses. कितना कितना है देखो, बीस हज़ार, साठ हज़ार, पच्चीस हज़ार है ये रहा।
और इफ़ यू रिमेंबर पंद्रह हज़ार इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस का शेयर था बाय फिनिश्ड स्टॉक अकाउंट। अब ये चला जाएगा फिनिश स्टॉक में पूरे 240 यूनिट्स, कोई लॉस वॉस कुछ हुआ ही नहीं ना, इसलिए बेटा वन लाइनर क्वेश्चन है, इसे फॉर्मेट समझाने के लिए कि काम कैसे करता है, फॉर्मेट का काम कैसा होता है ये बताने के लिए वाला फॉर्म, ये वाला क्वेश्चन था। Seven lakh sixty eight thousand. लो जी बच्चा पार्टी, तो इसको अब आप फटाफट से नोट कर लोगे। ये हमारा क्वेश्चन हो चुका है समाप्त, पूरा पूरा हमने सारे प्रोसेस अकाउंट बना लिए हैं। हो गया बच्चों नोट? यस भैया, नोटिंग डन है हमारी, डन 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 सारा। अब हम देखने वाले हैं जिसके बिना क्वेश्चन सारे अधूरे हैं, लॉसेस या गेन्स भी होता है कभी-कभी सिचुएशन में, तो उसकी ट्रीटमेंट कैसे होती है। तो आपको हो सकते हैं बेटा लॉस ऑब्लिक गेन किस प्रकार से हो सकते हैं, ज़रा हम आपको बताना पसंद करेंगे। हम्म, देखो, या तो आपको कभी-कभी हो सकता है नॉर्मल लॉस, जो कि मोस्ट ऑफ द सिचुएशन में हो गई होगा, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में नॉर्मल लॉस का कॉन्सेप्ट आपको रहेगा ही रहेगा। इसके अलावा इसके साथ चिपक के आएगा मेजोरिटी क्वेश्चन में एबनॉर्मल लॉस का कॉन्सेप्ट, और एक्सट्रीम सिचुएशंस में, एक्सट्रीम सिचुएशन नहीं मतलब 20% क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन एबनॉर्मल गेन भी दे सकता है, क्योंकि एबनॉर्मल गेन भी एक अच्छा पॉइंट बनता है प्रोसेस के अंदर। तो क्या होता है ये नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस या फिर एबनॉर्मल गेन? तो सोचो, आप जो बिजनेस करते हो उस बिजनेस में आप इतने साल तक बिजनेस करने के कारण आपको एक अंदाजा हो जाता है। जैसे मेरे को बताओ, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हम लोग अकाउंट्स में बनाते हैं, तो हम लोगों को एक परसेंटेज दिया रहता है पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट। तो मुझे कैसे पता कि ये प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट पाँच, दस या पंद्रह परसेंट होगा? पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस पे। पास्ट एक्सपीरियंस में मैंने देखा था कि भाई इतने डेटर्स हमेशा बैड हो जाते हैं, बैड डेट्स बन जाते हैं, तो उस बेसिस पे मैं आने वाले समय का परसेंटेज डिसाइड करके उतने में प्रोविजन को चार्ज कर देता हूँ। तो वैसी आप जो बिजनेस कर रहे हो उस बिजनेस में आपको कुछ लॉसेस नॉर्मल लॉस होते हैं। नॉर्मल लॉस मतलब ऐसे लॉस जो आप अवॉइड नहीं कर सकते, अनअवॉइडेबल लॉसेज हैं, आपके हाथ में नहीं है ये लॉसेज, ये हो जाते हैं। ठीक है, कैसे होते हैं भगवान जाने, बस हो जाते हैं। जैसे मान लो पेट्रोलियम का है तो पेट्रोल इवापोरेट हो जाता है आते आते, तो वो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे मान लो कुछ फ्रूट्स का या फिर पेरिशेबल आइटम का है, तो आते आते रास्ते में इन ट्रांजिट कुछ आइटम्स खराब हो जाते हैं लॉन्ग ट्रांसपोर्टेशन जर्नी के कारण, हीट के कारण या जो भी चीज़ है। तो ये कुछ नॉर्मल लॉस, कुछ परस-, कुछ परसेंटेज ऑफ आपके जो रॉ मटेरियल आप ऑर्डर करते हो कुछ ना कुछ लॉस हो ही जाता है, that is your normal loss. तो यहाँ पर लिखना चाहूँगा मैं ऐसा लॉस जो कि अनअवॉइडेबल होता है।
जबकि एबनॉर्मल लॉस होता है अवॉइडेबल, अवॉइडेबल लॉस। कैसा लॉस होता है ये मैं बता दूं आपको। एबनॉर्मल लॉस मतलब ऐसा खर्चा जिसको आप चाहते तो आप रोक सकते थे, मतलब ये नेचुरल रीजंस के कारण नहीं हुआ है, ये आपकी किसी मिस्टेक, आपकी किसी गलती के कारण हुआ है। आप इस लॉस को चाहते तो अवॉइड कर सकते थे बट आप इसको अवॉइड नहीं कर पाए, तो ये होता है आपका avoidable loss. For example accident हो गया तो आप इंश्योरेंस करा के नहीं रखे हो, ठीक है। चोरी हो गई तो आपने बंदे नहीं भेजे थे, पूरे ट्रक में एक ही आदमी था तो संभाल नहीं पाया, चोरी हो गया सामान, ठीक है। आपने अच्छे से ऊपर से अपने सामान को सील नहीं किया, पन्नी बांधा नहीं उसमें अच्छे से, तो ट्रक में सामान बारिश की वजह से खराब हो गए। तो ये कुछ ऐसे लॉसेज है जो आप चाहते तो रोक सकते थे पर आपने नहीं रोक पाया, आपकी गलती की वजह से हुआ। और एबनॉर्मल गेन का मतलब होता है भगवान की कृपा। एबनॉर्मल गेन का मतलब क्या होता है? भगवान की कृपा। मतलब हम्म, क्या, what we can say, un unexpected gain, unexpected gain बोल सकते हो। मतलब मेरे को एक्सपेक्टेड नहीं था, मेरे मेरे को एक्सपेक्टेशन थी मान लो कि 9000 यूनिट्स बाहर निकलेंगे बन के, पर 9010 यूनिट बन के बाहर निकल गए, तो 10 यूनिट एक्स्ट्रा बाहर निकल गए, मैंने सोचा नहीं था, अनएक्सपेक्टेड था, पर 10 यूनिट प्रोडक्शन में एक्स्ट्रा बाहर निकल गए। मैं तो सोचा था अरे यार 900 यूनिट निकलेंगे बाहर, पर यहाँ तो मैं देख रहा हूँ तो 910 यूनिट, 10 यूनिट एक्स्ट्रा बाहर निकल गए, तो 10 यूनिट मेरा अनएक्सपेक्टेड गेन हो गया। तो that is what abnormal gain, ठीक है। चलो तो अब नॉर्मल लॉस के बारे में हम लोग वही फीचर्स लिख लेते हैं कि this is natural in nature, ठीक है, नेचुरल है नेचर में, इसको हम लोग रोक नहीं सकते किसी भी हाल में, ठीक है। Due to experience from past we can, अब पास्ट एक्सपीरियंस के कारण क्या कर सकते हैं हम लोग, we can predict this kind of loss, it is absorbed by good units. ये क्या होता है मैं बताता हूँ। और हम्म, हम्म, तो देखो इसमें पॉइंट नंबर थ्री और फोर बताना है। थ्री जो है it is absorb by good units, मतलब समझो नॉर्मल लॉस, ऐसा लॉस जो मेरे को पता है, ऐसा लॉस जो होगा ही होगा, नेचुरल है नेचर में कि कुछ भी कर लो इसको रोक नहीं सकते आप। तो अब ये हर बार होना है, हर महीने होना है, हर साल होना है, तो हम क्या करते हैं, हमारी एक नॉर्मल बिजनेस की टेंडेंसी हो जाती है कि अब ये ऐसा लॉस है जो हर बार होना ही होना है, तो हमें क्या करते हैं, हम इस कॉस्ट को कस्टमर से ही रिकवर कर लेंगे, ठीक है। तो जहां समझो मैं दस हज़ार रुपये दे के एक हज़ार यूनिट्स परचेज किया था, यानी कि दस रुपये पर यूनिट के हिसाब से परचेज किया था, और मान लो टेन परसेंट का नॉर्मल लॉस हो जाता है हर बार, तो अब ये दस हज़ार रुपये मेरे को रिकवर तो करना है, तो ये दस हज़ार रुपये मैं कस्टमर से रिकवर करूँगा। हज़ार यूनिट्स तो अब है नहीं मेरे पास, सौ यूनिट तो बर्बाद हो गए, नॉर्मल लॉस हो गए, नौ सौ यूनिट है मेरे पास, तो अब ये दस हज़ार रुपये मैं नौ सौ यूनिट बेच के कस्टमर से रिकवर करूँगा, तो दस हज़ार डिवाइडेड बाय नौ सौ, तो ये हो गया तुम्हारा इलेवन पॉइंट वन वन। तो अब मैं कस्टमर से चार्ज करूँगा इलेवन पॉइंट वन वन, जहाँ मैं उससे पहले दस रुपये चार्ज करने वाला था, मैं उससे इलेवन पॉइंट वन वन चार्ज करूँगा, मैं इसको रिकवर करवाऊँगा by the good units. Good units क्या है, नौ सौ, सौ यूनिट तो बर्बाद हो गए, गुड यूनिट्स कितने, नौ सौ। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं normal loss is absorbed by good units. तो ये जो कॉस्ट होती है इसको मैं रिकवर कराता हूँ गुड यूनिट्स का यूज करके, ठीक है। फोर्थ नंबर पॉइंट में बोल रहा है it is treated as recovery of cost and valued at scrap. अब क्योंकि ये हर बार की कहानी है, तो इससे अगर मेरे को स्क्रैप में, स्क्रैप में ये जो सौ यूनिट्स बर्बाद हुए हैं, अगर बेचने से कुछ पैसे मिल जाते हैं तो उसको मैं as a recovery of cost treat करता हूँ कि मेरा जो खर्चा हो रहा था उसकी कुछ रिकवरी हो गई। और इसकी वैल्यूएशन हमेशा किस पे होती है, स्क्रैप पे होती है बच्चों। तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। अब ये तो एग्जाम्पल था। अब बात करते हैं एबनॉर्मल लॉस की। अनअवॉइडेबल है लॉस, नेचुरली नेचर नहीं है, नेचुरल नहीं है नेचर, ये होगा due to fault by anyone, ठीक है, किसी की फॉल्ट के वजह से ये होगा, ठीक है, मे बी ओनर की फॉल्ट हो या किसी ट्रक ड्राइवर की फॉल्ट हो, ट्रांसपोर्टेशन वाली फॉल्ट हो, तो फॉल्ट के वजह से होगा, ठीक है। आ, बस हो गया, it is charge to costing P N L account, ठीक है। ये जो लॉस होता है इसको हम कस्टमर से रिकवर नहीं करा सकते, क्योंकि अब नॉर्मल लॉस हमको पता ही नहीं रहता है होगा कि नहीं होगा, अनएक्सपेक्टेड रहता है, तो हम लोग इसको कस्टमर से रिकवर नहीं करा सकते बिकॉज ऑफ प्राइस फ्लक्चुएशन। क्योंकि जैसे, जैसे मान लो मेरा एबनॉर्मल लॉस हुआ और मैं उसको इस बार कस्टमर से रिकवर करवा लिया, बच्चों दस हज़ार की कॉस्ट होती है और हज़ार यूनिट में परचेस किया तो दस रुपये में पर, पर यूनिट चार्ज करूँगा कस्टमर से, लेकिन मेरा नॉर्मल लॉस हो गया, नॉर्मल लॉस नहीं, चलो मान लेते हैं इस बार क्वेश्चन में नॉर्मल लॉस है ही नहीं, एबनॉर्मल लॉस ही है, तो सोचो इस बार मेरा सौ यूनिट्स का एबनॉर्मल लॉस हो गया और मैं चाहता हूँ कि मैं इस कॉस्ट को कस्टमर से रिकवर करूँ, तो लेट से कर भी लेते हैं, चलो तो नौ सौ से डिवाइड करेंगे, मैं कस्टमर से इलेवन पॉइंट वन वन इस बार चार्ज कर लूँगा, बट अगली बार, अगली बार मेरा सिर्फ पचास यूनिट का एबनॉर्मल लॉस हुआ, तो अब इस बार नौ सौ पचास यूनिट है रिकवर कराने के लिए, सिर्फ पचास यूनिट बर्बाद हुए, तो दस हज़ार डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास, तो ये हो गया टेन पॉइंट फाइव टू। तो इस बार मैं कस्टमर से टेन पॉइंट फाइव टू चार्ज करूँगा इस महीने, अगले महीने फिर एबनॉर्मल लॉस हुआ ही नहीं, हुआ ही नहीं, तो फिर से एक हज़ार से डिवाइड करेंगे तो इस बार मैं कस्टमर से दस रुपये चार्ज करूंगा। अगले महीने दो सौ यूनिट का एबनॉर्मल लॉस हो गया, ओ माई गॉड। तो इस बार आठ सौ यूनिट से मेरे पास कॉस्ट को रिकवर कराने के लिए, तो इस बार मैं आठ सौ से डिवाइड करूंगा तो ये हो गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव चार्ज करूंगा कस्टमर से। तो देख रहे हो प्राइस में फ्लक्चुएशन आ रहा है, क्योंकि एबनॉर्मल लॉस हम लोगों को पता नहीं है, एबनॉर्मल लॉस हर बार फिक्स नहीं है, कितना भी हो सकता है, हो सकता है ना हो, और होगा तो कितना भी हो सकता है। तो इसलिए एबनॉर्मल लॉस को हम कभी भी इस टेंडेंसी में नहीं रखते हैं कि हम इसको एब्जॉर्ब कराएंगे बाय द कस्टमर, पहली बात। दूसरी बात ये, क्योंकि हमारी गलती है तो इसका फल भी हमको ही भुगतना चाहिए, हम कस्टमर से क्यों वसूलें। तो इसीलिए, और भाई कोई भी कस्टमर का कॉन्फिडेंस हिल जाएगा उस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर जिस ऑर्गेनाइजेशन का प्राइस इतना ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है, कभी ग्यारह, कभी दस, कभी दस, कभी बारह पॉइंट फाइव, तो इतना फ्लक्चुएशन जो है वो किसी को भी अच्छा नहीं लगता और कोई भी कस्टमर का कॉन्फिडेंस यहाँ पर हिल सकता है। तो इसीलिए हम लोग एबनॉर्मल लॉस को रिकवर नहीं करवाते हैं बाय गुड यूनिट्स, उल्टा हम लोग एबनॉर्मल लॉस हमारी गलती का फल है, हम हमारे कॉस्टिंग पैनल में इसको क्या कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं। क्लियर है सबको? हाँ जी भैया। Next, unexpected gain due to technological improvement, technological improvement के कारण ये चीज़ हमको देखने को मिल सकती है। और दूसरा कॉस्टिंग पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम इसको क्या कर देंगे, ट्रांसफर कर देंगे। तो अब बच्चों ये तीनों गेन एक साथ है, आप लिख सकते हो इसको, ठीक है। अब नॉर्मल गेन का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे मान लो एक हज़ार यूनिट्स था, मैं बोला मेरा नॉर्मल लॉस होता है दस परसेंट का, तो कायदे से मेरा गुड यूनिट्स कितना आना चाहिए, नौ सौ आना चाहिए। प्रोडक्शन के बाद जो आउटपुट बाहर निकला वो निकला नाइन हंड्रेड फिफ्टी यूनिट्स का, ठीक है। तो बेसिकली एक्सपेक्टेड आउटपुट कितना था, एक हज़ार माइनस दस परसेंट का नॉर्मल लॉस, तो नौ सौ था, बट एक्चुअल आउटपुट कितना रहा, ये रहा नाइन फिफ्टी का। तो मेरा क्या हो गया, एबनॉर्मल गेन हो गया है फिफ्टी यूनिट्स का। क्या हो गया है, एबनॉर्मल गेन हो गया फिफ्टी यूनिट्स का। क्लियर है? यस। तो इसी को बोलते हैं। तो फटाफट से इसको एक बार सारे बच्चे नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है बच्चों। अब एक बार फटाफट से हम लोग देखते हैं फॉर्मेट में कैसे हम इसको शो करते हैं। तो जब हम लोगों की बात होती है नॉर्मल या फिर एबनॉर्मल लॉस की, तो जो तुम्हारा प्रोसेस अकाउंट होता है।
उस अकाउंट में जो ये तुम्हारा यूनिट्स वाला जो वो रहता है, कॉलम रहता है, यहाँ पर हम लोग इस तरीके से शो करते हैं बाय नॉर्मल लॉस और वैसे by abnormal loss to abnormal gain, ऐसे शो करते हैं हम इसको, ठीक है। तो ये जो तुम्हारा नॉर्मल लॉस रहता है, ये इसकी जो वैल्यूएशन होती है वो किस पे होती है, स्क्रैप में। बट जो तुम्हारा एबनॉर्मल <coughs> गेन या फिर एबनॉर्मल लॉस होता है, इसकी जो वैल्यूएशन होती है वो होती है कॉस्ट पर यूनिट पे। पर अब ये कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलेगा हमारा, तो कॉस्ट पर यूनिट हमारा निकलता है, रुको एक सेकेंड, ऐसे नहीं समझ में आएगा तो समझाना पड़ेगा बच्चों को मज़ेदार तरीके से, जैसे मतलब पर्टिकुलर्स, यूनिट और अमाउंट। देखो तो जैसे हमारा यहाँ पर आता है डायरेक्ट मटेरियल और हमारा आता है डायरेक्ट लेबर और हमारा आता है फैक्ट्री का जो भी ओवरहेड्स होता है, ठीक है। फिर मैं तुम लोगों को बताया मेरा नॉर्मल लॉस यहाँ पर आता है, मेरा एबनॉर्मल लॉस यहाँ पर आता है और एबनॉर्मल गेन यहाँ पर आता है। ये कुछ नए फैमिली मेंबर्स ऐड हुए हैं प्रोसेस अकाउंट के अंदर। इसके अलावा लास्ट चीज़ आती है बाय जो भी तुम्हारा नेक्स्ट प्रोसेस का अकाउंट होता है। क्लियर है? तो जो भी मेरी डायरेक्ट मटेरियल के साथ में यूनिट्स आएगी और अमाउंट आएगा, डायरेक्ट लेबर में नहीं आता है लेकिन अमाउंट आते हैं दोनों में। अब तुम्हारी जो भी एबनॉर्मल गेन होगा वो यूनिट्स में आएगा, जो भी नॉर्मल लॉस रहेगा वो यूनिट्स में आएगा, और ये वैल्यू होगा किसमें, स्क्रैप में। स्क्रैप से नॉर्मल लॉस की यूनिट्स आएगी, अमाउंट भी आएगा, और प्रोसेस अकाउंट का भी यूनिट्स भी आएगा, अमाउंट भी आएगा। मुद्दा ये उठता है कि वैल्यू किस पे होगा, तो वैल्यू होगा बेटा कॉस्ट पर यूनिट पे। तो अब लिखो यहाँ पर कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलता है। कॉस्ट पर यूनिट आपका निकलता है जो भी तुम्हारा टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोसेस होगा, इसको आप माइनस करोगे scrap sale of normal loss से, मतलब जो भी तुम्हारी नॉर्मल लॉस की स्क्रैप सेल है आप इसमें से हटा दोगे, क्योंकि मैं बोला कि it is treated as recovery of cost. तो मेरी जो टोटल कॉस्ट है प्रोसेस की उसका मैं रिकवरी मानता हूं किसको, scrap sale of normal loss को। तो जो भी मेरा नॉर्मल लॉस का स्क्रैप सेल का अमाउंट होगा उसको मैं माइनस करूंगा और रिकवरी मानूंगा, ठीक है। कॉस्ट शीट में भी हम लोग ने सेम चीज समझी है कि रिकवरी ऑफ कॉस्ट की तरह हम ट्रीट करते हैं नॉर्मल लॉस की सेल को, ठीक है। फिर जो तुम्हारी टोटल यूनिट्स होगी In process account. जो भी टोटल यूनिट्स आएंगी तुम्हारी प्रोसेस अकाउंट में एज अ इनपुट, ठीक है, उसको आप माइनस करोगे जो भी तुम्हारी नॉर्मल लॉस की यूनिट्स होगी, मतलब जितनी भी यूनिट्स तुम्हारी बर्बाद हो जाएगी एज नॉर्मल लॉस, आप उससे माइनस करोगे तो ये तुम्हारा कॉस्ट पर यूनिट आएगा और इसी पे फिर आप वैल्यूएशन करोगे। तो अब इसको फटाफट से नोट डाउन कर लो बच्चों, ये लास्ट पॉइंट था, अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन हम लोग करते हैं जरूर से। चलो बच्चों, तो अब इस कॉन्सेप्ट के ऊपर हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं जो कि है तुम्हारा क्वेश्चन नंबर टू। ये देखो क्वेश्चन नंबर टू यहाँ, फिर तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। टू का कुछ पोर्शन यहाँ पर भी है क्या? नहीं, थ्री क्वेश्चन ही है। चलो क्वेश्चन नंबर टू देखो क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है प्रोडक्ट जेड ऑब्टेन्ड हुआ है after is passes through three distinct process. तो तीन प्रोसेस से ट्रांसफर होने के बाद हमारा प्रोडक्ट जेड बन के निकल रहा है बाहर। Following information is obtained from the account for the month of ending December thirty one दो हज़ार अट्ठारह। टोटल में अमाउंट बता के रखा है, process one, process two, process three से हमको मतलब है। डायरेक्ट मटेरियल दे दिया है तीनों प्रोसेस का, डायरेक्ट वेजेस दे दिया है तीनों प्रोसेस का, और प्रोडक्शन ओवरहेड टोटल में बता के रखा है, तीनों प्रोसेस का अलग अलग नहीं बताया है क्वेश्चन ने। फिर बोल रहा है हजार यूनिट्स ऑफ तीन रुपए ईच इंट्रोड्यूस हुई है प्रोसेस वन में। तो एक तो प्रोसेस वन में यूनिट्स इंट्रोड्यूस हुई है रॉ मटेरियल की, साथ के साथ अलग से और एक रॉ मटेरियल भी लगा है, तो दो रॉ मटेरियल है ना प्रोसेस वन में, एक ये वाला है यूनिट्स के साथ और एक है विदाउट यूनिट्स के साथ, ठीक है। इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, हो सकता है यार एक प्रोसेस में तेल स्क्रू ये सब आ रहा हो, एक में प्रॉपर रॉ मटेरियल आ रहा हो यूनिट्स वाला, ठीक है, जिसके ऊपर काम होने वाला है, है ना। अब जैसे इसको ऐसा समझो वुडन का काम है, तो जो लकड़ी आ रही है तो एक हज़ार यूनिट्स, एक हज़ार स्लैब्स आ रहे हैं लकड़ी के, ठीक है, तीन रुपए का एक स्लैब पड़ा मेरे को। अब इसके ऊपर प्रोसेस वन में काम चालू होगा कटिंग फटिंग का, तो उसके लिए छब्बीस सौ का और मेरे को लग गया मटेरियल कुछ कुछ, हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। There were no stock of there were no stock of material और work in progress the beginning and end of the period. बोल रहा है किसी भी पीरियड के स्टार्टिंग या एंडिंग में ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक या डब्ल्यू आई पी वाला कोई भी सीन नहीं है अभी के लिए। The output of each process pass direct to the next process and finally to the finish stock account. तो बोल रहा है जो भी आउटपुट हम बाहर निकालते हैं इस प्रोसेस का, वो अगले प्रोसेस का इनपुट बन जाता है, कोई भी बीच में सेल होने वाला कोई भी काम नहीं, नहीं चल रहा है यहाँ पर। Production overheads are recovered hundred percent of direct wages. Production की जो ओवरहेड्स टोटल में दी हुई है उसको hundred percent of direct wages के बेसिस पे बांट देना है। जैसे यहाँ देखो, अच्छा ये तो बहुत ईजी है, ये भी टोटल नौ हज़ार है, ये भी टोटल नौ हज़ार है, तो अगर मेरे को इसको इस रेशियो में बांटना है तो ये तो सेम हो जाएगा दो हज़ार, तीन हज़ार और चार हज़ार, सेम ही हो जाएगा, क्योंकि मेरे को इस नौ हज़ार को बांटना था डायरेक्ट वेजेस के रेशियो में, डायरेक्ट वेजेस भी नौ ही हज़ार है, तो सेम ही बढ़ जाएगा, ठीक है। फिर बोल रहा है क्वेश्चन आगे पढ़ो, बोल रहा है the following additional data obtained, output process one two और थ्री का देके रखा है। प्रोसेस वन से साढ़े नौ सौ का आउटपुट निकला तो ये प्रोसेस टू में जाएगा। पाँच परसेंट का नॉर्मल लॉस हमने एक्सपेक्ट किया था इस प्रोसेस में, और दो रुपये उसकी स्क्रैप सेल है। ऐसी प्रोसेस टू से इतना बाहर निकला, इतना नॉर्मल लॉस और इतना स्क्रैप सेल। प्रोसेस थ्री से इतना बाहर निकला, इतना नॉर्मल लॉस और इतने की स्क्रैप सेल। प्रोसेस अकाउंट बनाओ, नॉर्मल लॉस अकाउंट बनाओ, एबनॉर्मल गेन अकाउंट बनाओ और एबनॉर्मल लॉस का अकाउंट बना के दिखाओ। ठीक है जी, बना लेते हैं।
चलो जी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बनाएंगे प्रोसेस वन अकाउंट का format, particulars, units, amount, particulars, units और अमाउंट। चलो फटाफट से देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को करते हैं। तो सबसे पहला काम यूनिट्स इंट्रोड्यूस होगा, बोलो हाँ। तो यूनिट्स अंदर आएंगे प्रोसेस वन अकाउंट के अंदर, प्रोसेस वन अकाउंट के अंदर यूनिट्स आ जाएंगे। तो लिखो यहाँ पर टू यूनिट्स इंट्रोड्यूस्ड। कितने यूनिट्स आ रहे हैं जरा देखो ध्यान से, हजार यूनिट आ रहे हैं और तीन रुपए का एक यूनिट रहेगा, तो हजार यूनिट लिख दो और तीन रुपए के हिसाब से तीन हजार लिख दो। अब यहाँ पर अलग अलग आ रहा है मटेरियल, वेजेस और प्रोडक्शन ओवरहेड, तो लिख दो यहाँ पर to direct material, to direct labour, to production overheads. ठीक है, अमाउंट क्या है बच्चों, छब्बीस सौ, दो हज़ार और दो हज़ार। तो यहाँ मैं अमाउंट लिख देता हूँ, यूनिट्स नहीं होने वाली है, यूनिट्स नहीं होने वाली है, ठीक है, यस। अब देखो क्वेश्चन बोल रहा था कि जितना भी हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं यूनिट्स उसका पाँच परसेंट हो जाता है मेरा क्या, उसका पाँच परसेंट हो जाता है मेरा नॉर्मल लॉस। तो अगर मैं हजार यूनिट्स डाल रहा हूं तो इसका पाँच परसेंट मेरा नॉर्मल लॉस हो जाएगा और नॉर्मल लॉस आता है प्रोसेस अकाउंट के क्रेडिट साइड में। तो यहां मैं लिखता हूं by normal loss, okay, normal loss five percent of one thousand आएगा यहां पर, तो ये मेरा कितना हो जाएगा पचास, पचास यूनिट्स मेरी क्या हो गई नॉर्मल लॉस। अब ये किस पे वैल्यू होती है, स्क्रैप पे वैल्यू होती है। स्क्रैप बोल के रखा है दो रुपए का, तो ये फिफ्टी इंटू टू हो जाएगा सौ रुपए। फिर यहाँ पर बचा कुछ आ जाएगा बाय प्रोसेस टू अकाउंट। तो अब एक चीज समझना, क्वेश्चन आपको आउटपुट बता के रखा है नाइन हंड्रेड फिफ्टी का, तो हमको ये नाइन हंड्रेड फिफ्टी ही लिखना है, बैलेंसिंग फिगर नहीं लिखना है। क्वेश्चन आपको बोला कि आउटपुट नाइन फिफ्टी का निकला है, तो नाइन फिफ्टी ही लिखो प्रोसेस टू अकाउंट के सामने नाइन फिफ्टी यूनिट्स। अब आप निकालोगे बैलेंसिंग फिगर, कितने यूनिट्स इधर आ रहे हैं और कितने यूनिट्स इधर आ रहे हैं। तो यहाँ पे आ रहा है थाउजेंड यूनिट्स और यहाँ पर नाइन फिफ्टी प्लस फिफ्टी, यहाँ पर भी आ रहा है थाउजेंड यूनिट्स। तो ठीक है, ये बैलेंस कर गया। कभी-कभी ऐसा होगा कि ये बैलेंस नहीं करेगा, तो वो जो बैलेंसिंग फिगर आएगा, अगर इस साइड आया तो एबनॉर्मल गेन है, उस साइड आया तो वो एबनॉर्मल लॉस कहलाएगा। तो ये नाइन फिफ्टी, अब आप कॉस्ट पर यूनिट निकाल सकते हो या बैलेंसिंग फिगर निकाल सकते हो। तो इस सिचुएशन में तो हम बैलेंसिंग फिगर ही निकाल लेते हैं।
तो ये आ गया नौ हज़ार पाँच सौ रुपये, नौ हज़ार पाँच सौ रुपये। इसके साथ आप प्रोसेस वन अकाउंट मेरे साथ साथ में नोट करते जाओ क्योंकि मेरे को डील भी करनी है कुछ चीज़ें, ठीक है, वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट है तुम्हारा process two account, process two account. यात्रीगण कृपया ध्यान दें भाई, प्रोसेस टू अकाउंट फॉर्मेशन में है, कृपया फुल कंसंट्रेशन स्क्रीन पर रखते हुए। जी जी जी, ट्रेन आ रही है ना हमारी, रेलवे स्टेशन वाली अनाउंसमेंट कर रहे हो भैया आप तो। Particular units amount, particular units amount. तो सबसे पहले तो भाई प्रोसेस वन से खींच लो यहाँ पर, तो to process one, nine fifty units आए और अमाउंट कितना था नौ हज़ार पाँच सौ का। चलो to direct material, to direct labour, to production overheads, dash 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 कर दो इसको। चलो अमाउंट लिखो उन्नीस सौ अस्सी, तीन हज़ार, तीन हज़ार। चलो अब देखो नॉर्मल लॉस का परसेंटेज क्या है, यहाँ पर है नॉर्मल लॉस का परसेंटेज टेन परसेंट, मतलब जितना भी इनपुट डालता हूं प्रोसेस टू अकाउंट में उसका दस परसेंट नॉर्मल लॉस हो जाता है। तो इसका दस परसेंट नॉर्मल लॉस आ जाएगा ninety five by normal loss, और इसको मैं वैल्यू करूंगा स्क्रैप की भाई, स्क्रैप के भाई में, सॉरी स्क्रैप के भाव में, भाई बोल दिया मैं, स्क्रैप के भाव में, तो ये हो जाएगा तीन सौ अस्सी रुपये बाय प्रोसेस थ्री अकाउंट। अब बताओ प्रोसेस थ्री अकाउंट में कितना जाएगा, ये रहा आउटपुट आठ सौ चालीस का, तो एट हंड्रेड फोर्टी यूनिट बाहर निकल के प्रोसेस थ्री अकाउंट में ट्रांसफर होंगे एट हंड्रेड फोर्टी। अब निकालो बैलेंसिंग फिगर, तो ये हो गया नौ सौ पचास और ये हो गया एट फोर्टी प्लस नाइन्टी फाइव, तो बेटा नाइन थर्टी फाइव है ये, तो उस साइड आ रहा है नाइन थर्टी फाइव, इस साइड आ रहा है नाइन फिफ्टी, तो nine thirty five minus nine fifty, credit side में पंद्रह यूनिट्स कम है, तो यही जो पंद्रह यूनिट्स है ये तुम्हारा बैलेंसिंग फिगर होगा, और इस साइड बैलेंसिंग फिगर आ रहा है, इसका मतलब ये है तुम्हारा एबनॉर्मल लॉस, बैलेंसिंग फिगर है ये, ठीक है। अब हमको एबनॉर्मल लॉस की वैल्यूएशन करनी पड़ेगी। वैल्यूएशन कैसे होता है, निकालना पड़ेगा बच्चों cost per unit is equal to total cost of process minus scrap sale upon total units minus normal loss units. तो टोटल कॉस्ट डेबिट साइड का टोटल लगा लो नौ हज़ार पाँच सौ प्लस one nine eight zero plus तीन हज़ार प्लस तीन हज़ार, तो ये हो गया सत्रह हज़ार चार सौ अस्सी।
माइनस तीन सौ अस्सी का स्क्रैप सेल हुआ है अपॉन टोटल यूनिट्स इंट्रोड्यूस हुआ साढ़े नौ सौ का और इसमें से नाइन्टी फाइव का नॉर्मल लॉस हुआ, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एट्टी, सत्रह हज़ार एक सौ अपॉन नाइन फिफ्टी माइनस दस परसेंट एट हंड्रेड फिफ्टी फाइव, तो ये आ रहा है बीस रुपये पर यूनिट मेरा कॉस्ट पर यूनिट आया समझ में? एक बार देखो ध्यान से देखो, एक बार कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकला, ध्यान से सारे बच्चे देखेंगे। ये आ गया बीस। अब ये एबनॉर्मल लॉस को ट्वेंटी पर यूनिट्स के हिसाब से वैल्यू कर लो तो ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन हो गया तीन सौ। तुम चाहो तो एट फोर्टी इंटू ट्वेंटी करके यहाँ डायरेक्ट लिख सकते हो सोलह हज़ार आठ सौ, ऐसे भी लिख सकते हो और बैलेंसिंग फिगर निकाल सकते हो, वो भी सेम ही आएगा। देखो नौ हज़ार पाँच सौ प्लस वन नाइन एट जीरो प्लस तीन हज़ार प्लस तीन हज़ार माइनस तीन सौ अस्सी माइनस तीन सौ, तो ये देखो सोलह हज़ार आठ सौ ही आएगा बैलेंसिंग फिगर भी। क्यों? क्योंकि basically abnormal loss, normal loss या प्रोसेस थ्री में जो भी चीजें जा रही है वो कॉस्ट पर यूनिट के बेसिस पे ही क्या होती है, वैल्यू होती है। तो ये आप फटाफट से नोट डाउन कर लो, नोट दिस डाउन बच्चों, फिर हम लोग प्रोसेस थ्री अकाउंट भी बनाएंगे। हो गया हाँ भैया, हो गया process three account, process three account. चलो लिखो particulars, units, amount, particulars, units, amount. तो पहला काम क्या है, टू प्रोसेस टू अकाउंट। कितने यूनिट्स बच्चों, आठ सौ चालीस यूनिट सोलह हज़ार आठ सौ के भाव में। To direct material, to direct labour, to production overheads. Units में कुछ नहीं, बट यहाँ से अमाउंट ले लेंगे टू नाइन सिक्स टू, चार हज़ार, चार हज़ार, कितना अजीब सा अमाउंट है। ठीक है बच्चों, अब लिखो यहाँ पर बाय नॉर्मल लॉस। अब नॉर्मल लॉस कितना बोला है, पंद्रह परसेंट ऑफ इनपुट बोल के रखा है, तो इनपुट ये रहा, इसका पंद्रह परसेंट निकाल दो। तुम लोग ऐसे गोदागादी नहीं करोगे ना एग्जाम में। आठ सौ चालीस का पंद्रह परसेंट ये आ रहा है एक सौ छब्बीस यूनिट, और स्क्रैप सेल है पाँच रुपए की, तो इंटू फाइव कर दो, जिसका वैल्यूएशन हो गया छः सौ तीस रुपए का। बाय फिनिश स्टॉक अकाउंट, इसके बाद तो वो फिनिश स्टॉक ही बनने वाला है। कितना बोला है क्वेश्चन ने, सेवन हंड्रेड फिफ्टी यूनिट्स बोला है कि फिनिश स्टॉक अकाउंट में हमको क्या कर देना है, पुट कर देना है। तो यहाँ लिखो सेवन हंड्रेड फिफ्टी बच्चों। अब निकालते हैं बैलेंसिंग फिगर, तो सेवन फिफ्टी प्लस वन ट्वेंटी सिक्स माइनस आठ सौ चालीस, तो ये बेटा थर्टी सिक्स यूनिट्स इस साइड आ रहा है, तो ये हो गया मेरा एबनॉर्मल गेन।
एक ही क्वेश्चन में एबनॉर्मल लॉस भी है, एबनॉर्मल गेन भी है, और ऐसा भी कॉन्सेप्ट है जहां पर कुछ भी नहीं आया। ठीक है, अब हम निकालेंगे क्या कॉस्ट पर यूनिट फिर से फॉर दिस प्रोसेस। तो total cost of process minus normal loss sale लिखने वाला था, या फिर यहाँ लिखो scrap sale, normal loss upon total units minus normal loss units. तो टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, सोलह हज़ार आठ सौ plus two nine six two plus चार हज़ार प्लस चार हज़ार, तो ये हो गया बेटा twenty seven thousand seven hundred and sixty two minus scrap sale है छः सौ तीस रुपये का अपॉन टोटल यूनिट्स इंट्रोड्यूस आठ सौ चालीस है माइनस नॉर्मल लॉस यूनिट्स है एक सौ छब्बीस, तो ये हो जाएगा माइनस छः सौ तीस, तो twenty seven thousand one hundred thirty two upon eight forty minus one twenty six, तो यार है seven hundred and fourteen, twenty seven one thirty two divided by seven hundred fourteen, तो यार है thirty eight rupees per unit. तो थर्टी एट के हिसाब से इसको वैल्यू कर दो, तो यार है one three six eight, one three six eight, seven fifty से भी इसको मल्टीप्लाई कर दो, यार है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ। लो जी टोटलिंग कर लो, ये तुम्हारा प्रोसेस थ्री अकाउंट हो गया। आई बात समझ में? बैलेंसिंग फिगर आ रहे हैं, एबनॉर्मल लॉस या एबनॉर्मल गेन, आउटपुट आपको दिया रहेगा, आपको बैलेंसिंग फिगर निकाल लेना है। बैलेंसिंग फिगर क्या आ रहा है वो आपको निकाल लेना है, एबनॉर्मल लॉस आ रहा है कि एबनॉर्मल गेन आ रहा है, जो भी आ रहा है। तो फटाफट से इसको भी बच्चे नोट डाउन करेंगे, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन ने डिमांड किया था नॉर्मल लॉस अकाउंट, तो नॉर्मल लॉस अकाउंट भी बनाना है हमको। हम्म, चलो, तो सबसे पहले two process one, two process two, two process three, कितना कितना नॉर्मल लॉस हुआ है, पचास, नाइन्टी फाइव और one twenty six, fifty five, one twenty six. Valuation है सौ, तीन सौ अस्सी और छः सौ तीस, ठीक है। अब ये नॉर्मल लॉस अकाउंट में आया, अब स्क्रैप सेल में बिक भी जाएगा, तो बाय बैंक।
Process one, process two, process three के पचास यूनिट, नाइन्टी फाइव यूनिट। लेकिन प्रोसेस थ्री में लैग है, तो प्रोसेस थ्री में लैग है, क्या लैग है भैया, क्या कॉन्सेप्ट है, अभी बताते हैं आपको। साथ साथ एबनॉर्मल लॉस अकाउंट बना लो तो बता देंगे, नहीं तो नहीं बता पाएंगे। बहुत ध्यान से देखना, लिखने का काम मत करो बिल्कुल, एकदम पेन फेंक दो, फेंक दो, फेंक दो, नहीं समझ में आएगा कुछ, जल्दी बच्चों। अरे भैया बोल रहे तो फिर फेंक ही देते पेन। चलो भैया ठीक है, अब पूरा कंसंट्रेशन हमारा बोर्ड में है, हम लिखने में बिल्कुल ध्यान हम नहीं दे रहे हैं। एबनॉर्मल लॉस नहीं, एबनॉर्मल गेन अकाउंट बनाना है पहले, सॉरी एबनॉर्मल लॉस मत बनाओ, एबनॉर्मल गेन का अकाउंट बनाओ। तो एबनॉर्मल गेन का अकाउंट बनाएंगे। एबनॉर्मल गेन आया प्रोसेस नंबर थ्री से, तो यहाँ लिखो बाय प्रोसेस नंबर थ्री, और एबनॉर्मल गेन कितने का है, थर्टी सिक्स यूनिट्स का आया था मेरे ख्याल से, thirty six unit one three six eight, yes one three six eight के भाव से, ठीक है। तो इसका कॉन्सेप्ट ये बोलता है, सुनना मेरी बात को ध्यान से, इसका कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि ये जो तुम्हारा एक सौ छब्बीस यूनिट जो नॉर्मल लॉस हमने सोचा था, ये नॉर्मल लॉस तो एक सौ छब्बीस यूनिट का हुआ ही नहीं। क्यों नहीं हुआ, ये देखो प्रोसेस थ्री अकाउंट में आओ, प्रोसेस थ्री अकाउंट में आओ, हमने सोचा था एक सौ छब्बीस यूनिट का नॉर्मल लॉस होगा, पर ये एक सौ छब्बीस यूनिट का नॉर्मल लॉस नहीं हुआ। आपको दिख रहा है थर्टी सिक्स का एबनॉर्मल गेन, तो एक्चुअल में जो आपका नेट फिगर है वो आपने सोचा एक सौ छब्बीस माइनस होगा, पर आपका एक्चुअल में थर्टी सिक्स प्लस में दिख रहा है, एबनॉर्मल गेन दिख रहा है अनएक्सपेक्टेड, मतलब ये थर्टी सिक्स जो आपने सोचा था वो लॉस नहीं हुआ। आप सोचे थे एक सौ छब्बीस यूनिट का लॉस होगा, पर आपका एक सौ छब्बीस माइनस थर्टी सिक्स आपका सिर्फ नब्बे यूनिट्स का लॉस हुआ है, नाइन्टी यूनिट्स का लॉस हुआ है। थर्टी सिक्स तो गेन में दिख रहा है ना, तो आप सॉरी नाइन्टी सिक्स बोला गया मैं, नाइन्टी, आपका नाइन्टी यूनिट्स का लॉस हुआ है, थर्टी सिक्स तो आपका गेन दिख रहा है ना। इसका मतलब आप सोच रहे थे कि अरे यार मेरा तो एक सौ छब्बीस यूनिट बर्बाद हो जाएगा, पर आपका एक्चुअल में सिर्फ नाइन्टी यूनिट्स ही बर्बाद हुआ है, सिर्फ नाइन्टी यूनिट्स। तो मेरे को एक बात बताओ, जब आपके पास कबाड़ है ही नहीं, आपके पास एक सौ छब्बीस यूनिट का कबाड़ है नहीं है, नहीं है आपके पास एक सौ छब्बीस यूनिट का कबाड़, तो अब इस सिचुएशन में एक हिस्सा आपका यहाँ कबाड़ में जाएगा बिकने में, और एक हिस्सा आपका चला जाएगा बाय एबनॉर्मल गेन अकाउंट में। क्यों भाई साहब? क्योंकि आप सोचो, मैं अभी इसका एक और पहलू भी बताऊंगा आपको कि आपका ये एक सौ छब्बीस यूनिट में से एक्चुअल में आपका जो लॉस हुआ है वो मात्र हुआ है नाइन्टी यूनिट्स का, थर्टी सिक्स यूनिट्स का तो एबनॉर्मल गेन हो गया, तो ये एक सौ छब्बीस के दो टुकड़े हैं, ठीक है, आपका सिर्फ नाइन्टी यूनिट्स ही बर्बाद हुआ है। तो मेरे को एक बात बताओ, जब आपका यूनिट बर्बाद ही नहीं हुआ है तो सेल कैसे करोगे? आप सोचे थे एक सौ छब्बीस यूनिट बर्बाद होगा, पर भाई साहब एक सौ छब्बीस यूनिट आपका बर्बाद नहीं हुआ, सिर्फ नाइन्टी यूनिट्स बर्बाद हुआ, तो जितना बर्बाद हुआ उतना ही बेच पाओगे ना। हाँ जी, तो ये होगा नाइन्टी इंटू पाँच तुम्हारा, नाइन्टी इंटू फाइव होगा ये तुम्हारा, तो ये हो जाएगा नाइन्टी इंटू फाइव, ये आपका साढ़े चार सौ हो जाएगा, ठीक है। आ रही है बात समझ में? तो आपका एक्चुअल में बर्बाद कितना हुआ, साढ़े चार सौ यूनिट ही बर्बाद हुआ है। बच्चों आर we communicating और नॉट कम्युनिकेटिंग? यस।
ठीक है, बोलो यस। तो ये हो जाएगा, इसको भी लिख लेते हैं 180, ये 180 चला गया एबनॉर्मल गेन के अकाउंट में। तो इसको फटाफट से नोट करो, फिर हम लोग इसके तुरंत बाद एबनॉर्मल गेन का अकाउंट फॉर्मेशन करेंगे। पहले एबनॉर्मल गेन अकाउंट, ये देखो यहाँ पर लिखेंगे टू नॉर्मल लॉस 36 यूनिट 180 के भाव से आ गए, और अब ये जाएगा मेरा costing पीएनएल अकाउंट में। एबनॉर्मल गेन या एबनॉर्मल लॉस कहाँ जाता है? Costing पीएनएल अकाउंट में जाता है, ठीक है, costing पीएनएल अकाउंट में। तो बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है? 1368 माइनस 180, तो ये आ गया 1188। ये तुम्हारा जाएगा costing पीएनएल अकाउंट। अब मैं तुमको एबनॉर्मल गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ। एबनॉर्मल गेन बोल रहा था, ओ भैया मेरा 36 यूनिट्स का एबनॉर्मल गेन हो गया है और उसका कॉस्ट है 1368। तो अब मेरे को एक बात बताओ, मैं सोचा था कि मस्त यार मेरे ना 126 यूनिट के ना नॉर्मल लॉस हो जाएंगे और पाँच रुपए के भाव से मेरे को मिलेगा, पाँच रुपए के भाव से मेरे को छह सौ तीस रुपए का रिकवरी ऑफ कॉस्ट होगा। वाह, मैं ऐसा सोच रहा था, वाह छह सौ तीस रुपए मिलेगा, ठीक है, नॉर्मल लॉस का रिकवरी। लेकिन ये 126 हुआ ही नहीं, ये 90 ही हुआ। तो 90 इंटू फाइव, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, मेरे को साढ़े चार सौ रुपये मिला। तो बेसिकली जो थर्टी सिक्स इंटू फाइव एक सौ अस्सी रुपये मेरे को मिलने वाला था वो इस एबनॉर्मल गेन के कारण नहीं मिला। 36 यूनिट पे जो मेरे को पांच रुपए का नॉर्मल लॉस मिलने वाला था वो मेरे को नहीं मिला इस एबनॉर्मल गेन के कारण। तो this is what opportunity cost, the cost of next best alternative which is foregone because of this abnormal gain. तो एबनॉर्मल गेन के कारण एक सौ अस्सी रुपए नहीं मिला। तो आपका ये जो प्रॉफिट है ना, ये ग्रॉस प्रॉफिट है। क्या है ये? ग्रॉस प्रॉफिट है ऑन एबनॉर्मल गेन। तो जब आप इसमें से इसको माइनस कर लोगे, एक सौ अस्सी रुपए की जो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो गई, जो आपको नॉर्मल लॉस से रिकवरी ऑफ कॉस्ट मिलने वाला था वो नहीं मिला, जब आप उसको माइनस करोगे तब आपका नेट फिगर आएगा जो आपका प्रॉफिट हुआ है। आई बात समझ में? तो ये एक मुद्दा है यहाँ पर, और इसको भी आप समझ के चलना। सोचो ना, आपके घर में नब्बे यूनिट्स कबाड़ पड़े तो आप एक सौ छब्बीस कैसे बेचोगे? आप तो नब्बे ही बेचोगे, है ना। आप बोलोगे भैया मैं सोचा था एक सौ छब्बीस का कबाड़ होगा पर मेरे पास नब्बे ही है, तो नब्बे ही बेचोगे ना। यस, चलो इसको नोट डाउन कर लो फास्ट, और फटाफट से हम लोग एबनॉर्मल लॉस का अकाउंट बना लेते हैं, एक जो बचा है। ये तो बहुत ईजी है, सिर्फ प्रोसेस टू में हुआ है। प्रोसेस टू में पंद्रह यूनिट्स हुए थे तीन सौ के भाव से, बाय बैंक ये बिक गए होंगे। प्रोसेस टू का स्क्रैप सेल कितने का है? चार रुपये का, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी।
By costing PNL account. बचा हुआ तुम्हारा लॉस हो गया कितने का, 240 का। आई बात समझ में? तो ये तुम्हारा कबाड़ एबनॉर्मल लॉस जो है वो चार रुपए के भाव से, प्रोसेस टू का कबाड़ का रेट चार रुपए है। प्रोसेस टू का कबाड़ का रेट कितना है, चार रुपए पर यूनिट है, ठीक है। तो ये जो तुम्हारा एबनॉर्मल लॉस है ये प्रोसेस टू से पंद्रह यूनिट आया जिसका रेट तीन सौ था, जो कि आपने कबाड़ में बेच दिया पंद्रह यूनिट चार रुपए के भाव से, तो ऑफिशियली आपका दो सौ चालीस रुपए का क्या हो गया, लॉस हो गया। तो ये तुम्हारा एबनॉर्मल लॉस का अकाउंट होगा। सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इंपॉर्टेंट था नॉर्मल लॉस अकाउंट और एबनॉर्मल गेन अकाउंट, जहां पर नॉर्मल लॉस थी ये एक सौ छब्बीस यूनिट के दो बाइफर्केशन हुए, नब्बे यूनिट्स बिक गया क्योंकि वो एक्चुअल में कबाड़ हुआ है, और थर्टी सिक्स यूनिट्स का abnormal gain abnormal gain account में चला गया, ठीक है। और फिर उसका नेट जो प्रॉफिट आया वो इतना आया। क्लियर है बच्चों? तो अब इसको, अब आप इसको नोट डाउन कर लो और हम लोग आज की क्लास को फिर यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग और कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे प्रोसेस कॉस्टिंग के लिए। आज की क्लास भारी हो गई तुम्हारे लिए, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए इसको नोट डाउन कर लो ना, तो नोट कर लेना। यही वाला पोर्शन आई थिंक नोट नहीं हुआ होगा। चलो, God bless you, take care and bye bye.